कुछ समय से इंडियन सिनेमा में लगातार ऐसे ऐसे प्रियोग देखने को मिल रहे हैं जो अद्बुत हैं अकल्पनिया हैं अभी पुश्पा और ट्रिपल आर जैसी फिल्मों का क्रेज खत्म नहीं हुआ था कि कन्यडा फिल्म कांतारा और फिर ओडिया फिल्म दमन ने एक ब मामले में हो या सिनेमिटिक एक्सपिरियंस के मामले में लेकिन कुरोना काल के बाद ये बदलाव बड़े रूप में देखने को मिल रहा है लगतार रीजनल फिल्म इंडस्ट्रीज कुछ न कुछ नया एक्सपेरिमेंट कर रही हैं इवन बॉलिवुड में भी नए चाहे चंडीगड करे आश्की टाइप की फिल्म हो या ब्रहमास्त्र बट वो एक्सपेरिमेंट कारगर साबित नहीं हुए क्योंकि चंडीगड करे आश्की जैसी फिल्म हमारे कल्चर में सटीक नहीं बैठती और ब्रहमास्त्र फिल्म जो अपने रूट से जुड़ी फिल आ रही है जिसका टीजर ये संकेत दे रहा है कि फिर एक अच्छा कंटेंट हमें देखने को मिल सकता है फिल्म का नाम है हनुमान जिसके टीजर पर आज की चर्चा रहेगी हनुमान एक सूपर हीरो फिल्म होगी जो हमारे भारतिय सिनेमा में कोई आम बात नहीं है सूपर हीरो पर हमारे यहां ज्यादा फिल्में नहीं बनी है सूपर हीरो के नाम पर हमारे पास शक्तिमान सबसे बड़ा और अच्छा एक्जामपल है बट पिछले दिनों मल्याला में मिननल मुर्ली नाम से एक सूपर हीरो फिल्म देखने को मिली थी जो अगेन अपने जबरदस्त content, VFX और cinematic experience के लिए पसंद की गई थी उसके अलावा ज्यादा तर इस यौनर की फिल्मों को दर्शक नकारते ही आये है हनुमेन जैसे की नाम से ही अंदाजा हो जाता है कि हनुमान जी और उनकी शक्तियों का प्रयोग कर इस सूपर हीरो को दिखाया जाएगा हमने किताबों में, सीरियल्स में, फिल्मों में हनुमान जी का वर्णन सुना है जो अपने आप में ही रॉंग्टे खड़े कर देने वाला होता है वो चाहे बच्पन में हनुमान जी द्वारा सूरज को निगल जाने वाली कहानी हो एक छलांग में समुद्र पार करने वाली कहानी हो शक्तियों को याद दिलाने वाला पल हो या संजीवनी बूटी के लिए पूरे परवत को उठा लेने वाला द्रश्य हो हनुमान जी के कारणामे आज भी रोमान्चित करते है ऐसे में जब उन्हें एक सूपर हीरो की तरह फिल्म में दिखाय जाएगा तो कौन होगा जिसे excitement नहीं होगी हाँ ये ज़रूरी नहीं कि subject अच्छा हो तो फिल्म भी अच्छी होगी फिल्म कैसी बनी है उसकी जलक हमें टीजर के रूप में फिल्म मेकर्स द्वारा दिखाई जाती है और फिर हमें आइडिया लगता है कि फिल्म को किस तरीके से treat किया गया है हनुमान का टीजर करीब एक मिनट 42 सेकंड का है अफकोर्स हनुमान जी पर फिल्म बेस्ट है तो टीजर की शुरुआत में हनुमान जी क्या है वो कितने बलशाली है तीनों लोकों में उनका कैसा दबदबा है ये बताना आने वाले विजुल्स के लिए excitement को बढ़ा देता है इस टीजर में सबसे पहले हनुमान जी के बारे में बताया गया है जो उनकी शक्तियों को दर्शाता है शुरुआती सीन मुझे एक पल को आदी पुरुष के टीजर के शुरुआत सीन किया दिला रहा था बट ये वैसा नहीं था हनुमान जी की बड़ी सी मूर्ती से बहतर इस टीजर के शुरुआत क्या हो सकती थी और इसके बाद हनुमान जी के बारे में वोईस ओवर में बताया जाता है जब एक्टरेस का पहला शॉट दिखता है तब बलर विजुल्स में बैग्राउंड में जो हनुमान जी का दिरिश्य दिखाए गया है I mean वाउ क्या कल्पना शक्ती है डारेक्टर की टीजर में आदी यूग और आज के यूग का जबरदस्त मिश्रन फील किया जा सकता है एक तरफ जहां हीरो धोती पहने हाथ में गदा लिये हुए है वहीं उसके सामने हेलिकॉप्टर का शॉट इस तरह के विजुल्स टीजर को पावरफुल तरीके से दिखाने का काम करता है फिल्म से एक एक शॉट को मानो च्छान कर इस टीजर को बनाये गया है और ये तभी संभव है जब फिल्म में ऐसे शॉट की भरमार हो अफकॉर्स टीजर में कुछ अन्रियालिस्टिक एक्शन सीन्स देखने को मिले है बट अब जब फिल्म ही बजरंग बली के पावर पर बेस्ट सूपर हीरो की है तो हीरो की पिटाई से विलन आकाश में तो उड़ेंगे ही न इसमें कुछ भी सर्प्राइजिंग नहीं है अब तो आम फिल्मों में भी हम 12-15 गुंडों को हवा में उड़ते सुईकार कर चुके है तो ये तो हनुमान जी स्वेम मार रहे हैं इनके मुक्के से विलन का अकाश तक उड़ना तो बनता ही है ये बहुत अच्छी सोच है कि सूपर हीरो के मामले में हमने स्पाइडर मैन, बैट मैन जैसों को फॉलो नहीं किया बलकि अपने भारतिय सूपर हीरो का इजाद किया जो हमारे देश की संस्कृति को दिखाने का काम करेंगे हॉलिवुड में किसी भी फिल्म का देशी वर्जन अगर आप ढूंडेंगे तो अपने यहां की किसी न किसी कहानी में वो मिल जाएगा लेकिन हमें आदत है हॉलिवुड को फॉलो करने की और उसी आदत को अब बदला जा रहा है कांतारा, दमन और अब हनुमान जैसी फिल्मों से नो डाउट टीजर इंप्रेसिव है पचास करोड के बजट में बनी यह फिल्म फिलहाल अपने VFX से प्रभावित कर रही है और देखो याद, टीजर जो है वो फिल्म के बारे में काफी कुछ बता जाती है लगबग इसी अवदी के टीजर से आदी पूरुष की क्वालिटी का पता चल गया था और अब इसी डेड़ मिनट के हनुमान के टीजर से भी इसकी क्वालिटी का पता चल रहा है I hope आगे भी इस तरह के कंटेंट आते रहेंगे क्योंकि अब फिल्म इंडस्ट्री बदल रही है Have a nice day